दोस्तो जी टीवी पर पसंद किया जो आने वाले टीवी शोज में अब मिठाई सीरियल का नाम शमार हो चुका है जो कि अपने दल्चस्प कहाने के साथ ही अपने टैलेंटेड कलाकारों के वज़े से भी काफी पसंद किया जाता है और इनी में इसे नाम आता है आशीश भार और देवातमा शहा का जो कि इस शो में मुख किरदार को निभाते हुए दर्शगों की काफी तारीफ के पा रहा है और इन्हें जोड़ी के रूप में दर्शग काफी प्यार देते हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं शो में परफक्त जोड़ी के तौर पर नजर आने वाले देवात्मा शाह और आशीश भारदवाज की जोड़ी उतनी भी पॉफेक्ट नहीं है बलकि इनके बीच उम्र का इतना फासला है कि उसे सुनकर आप हैरान हो जोएंगे जी हाँ असलिए आज के इस वीडियो में हम आपको देवात्मा और आशीश भारदवाज के बीच एज डिफरेंस के बारे में बताने वाले हैं तो चलिए करते हैं वीडियो के शुरुआत और जानते हैं मगर उससे पहले वीडियो को लाइक करना ना भूले अपरेल में शुरू हुआ शो मिठाई दर्शुको को वरतमान में काफी एंटिटेन कर रहा है शो में समय के साथ दिखाई जाने वाली स्चूरी दिन बदन अंट्रस्टिंग होती जा रही है जिसकी वज़े से दर्शुक इस शो को देखने के लिए खीच चले आते हैं और काम करने वाले कलाकर हैं देवाथमा शाह और आशीश भारत्वाच जिन में जहां देवाथमा शाह शो में मिठाई के किरदार को निभाते हुए नजर आती है तो वहीं अपने मिठाई के बिजनस को आगे बढ़ाने के साथ ही सिधार चौबे की परिवार का भी इस्सा बन जिनके दुनिया आपस में जुड़ने के साथ ही इन दोनों सितारों के बीच प्यार पर वायं चुड़ने लगता है दोनों बले ही परस्नालिटी में एक दूसरे से बिलकुल ही अलग होते हैं पर इसके बावजूद इनकी किसमत इन दोनों को एक करने में जुड़ जाती है जिसके वज़़े से मजबूरी में히 सही पर दोनों को एक दूसरे के साथ शौधी के बन्धन में बनना पड़ता है और इस तरह इन दोनों के बीज दीरे दीरे understanding होने लगती है और जिसकी वज़े से बीते कुछ दिनों में इन दोनों को एक दूसरे से तूतू महमे करने के साथ ही इन एक दूसरे के साथ दर्शक बहुत ज़दा पसंद करते हैं वहीं बात करें दोनों के एज क्याप के बारे म तो इनकी इस खूपसरा जूड़ी की वज़े से पहचान पाना मुश्किल है वेल दोस्तों आप दिवात्मा शहाओ और आशीश भारतवाज के बीच इस पासले के बारे में जान कर क्या कहना चाहेंगे हमें अपनी राय कमेंड बॉक्स में कमेंड कर ज़रूर बिता है साथ इंडस्ट्री से जुड़ी आजी तमाम अपडेट्स के लिए मारे च्रानल को सब्सक्राइब करना ना भूले